Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो यहाँ पर अगर हम बात करें General Awareness की, तो वहाँ पर हम इंडियन हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं। हमने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो भी वहाँ पर डिस्कस किए हैं। आज हम General Awareness का एक और टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। current affairs तो हम डेली करते ही हैं, वो तो आपके काम आता ही है। इंडियन हिस्ट्री हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम बात करें, आज हम स्पोर्ट्स वाला जो टॉपिक है वो करने जा रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, बट यहाँ पर कुछ काम मैं आपको भी दूंगा करने के लिए, आपने अपने लेवल पे करना होगा और बाकी चीज़ आपको मैं बताऊंगा आज। अगर आपको कुछ भी नहीं दिख रहा तो कोई इशू नहीं है, कोई पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपको पीडीएफ मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके पीडीएफ डाउनलोड करना। और यहाँ पर तो मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है ना, वहाँ पर आपको और भी बड़ा कुछ मिलेगा, एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिलेंगी, तो आप याद कर सकते हो वहाँ पर, ठीक है। बस ये है कि यहाँ पे कुछ ट्रिक्स मैं आपको बताना चाहूँगा जिसकी हेल्प से, मतलब ट्रिक्स के लिए मैंने क्या किया हुआ है, मैंने कुछ कम्बिनेशन यहाँ पर बनाए हुए हैं और उनको अरेंज वगैरह किया हुआ है, बाकी कुछ भी नहीं है। ट्रिक्स बताने के लिए आपको, आपके लिए मैंने सब कुछ किया हुआ है, ठीक है। तो समझाऊंगा आपको, बस वीडियो को आपने एंड तक देखना होगा। आपको छोटी सी बात बताना चाहूँगा, ये आज सब कुछ लिखने वाला काम है ना, ये दिन में मैंने मतलब 3 साढ़े 3 बजे करके मैं फ्री हो गया था। फिर उसके बाद अभी आपकी चैट वगैरह ऑन की थी टेलीग्राम ग्रुप की, तो चैट ऑन करने के बाद मैं सो गया था और फिर अभी उठा हूँ थोड़ी देर पहले, 5 मिनट पहले चैट ऑफ की और फिर आपके लिए वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर बात करेंगे स्पोर्ट्स में। देखो अब यहाँ पर आपके सिलेबस में लिखा हुआ है स्पोर्ट्स, बट ये नहीं पता कि स्पोर्ट्स में आपको क्या पढ़ना है। तो हम देखो क्या कवर करेंगे यहाँ पर। स्पोर्ट्स में जैसे कई सारे गेम है हमारे पास, उसमें कितने प्लेयर होते हैं, नंबर ऑफ प्लेयर्स, जो कि आपके नॉर्मल जो भी एग्जाम होता है ना कम्पिटिटिव, वहाँ पर पूछा जाता है कि जैसे रग्बी फुटबॉल की बात करूँ उसमें कितने प्लेयर होते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपके लिए पूछे जाते हैं। यहाँ पर आपको 9 तक नंबरिंग दिख रही है, बट ये 20 स्पोर्ट्स हैं, 20 गेम ऐसी हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया हुआ है, ट्रिक से हम समझेंगे। फिर कौन सा कप जो है वो कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे आपसे पूछा जाएगा बताओ अगर एशिया कप की बात करें वो किस गेम से रिलेटेड है, तो वो क्रिकेट से रिलेटेड है। इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए अपना टॉपिक भी आपको लेकर आ गया हूँ। फिर बाकी क्या चीज़ें, कुछ निक नेम आपसे पूछे जाते हैं कि किसका निक नेम क्या था, तो वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट है। और कुछ बेसिक चीज़ जैसे कॉमनवेल्थ कहाँ होने जा रही है, नेक्स्ट एशियन गेम कहाँ होने जा रही है, इस तरह के क्वेश्चन आपसे डिस्कस करूंगा। हाँ, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है आपको एग्जाम में, जैसे कहा जाता है कि वाइट बॉल जो है वो कौन सी गेम से रिलेटेड है, ठीक है, तो क्रिकेट से रिलेटेड है। इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। वो काम मैं आपको दूंगा, वो याद करने वाला काम है ना, हालांकि ये चीज़ें भी याद करने वाली हैं, बट इसमें आपको ट्रिक में बता सकता हूँ। अब ज़्यादा ट्रिक के पीछे भी नहीं भागना है, ठीक है। इन सभी की ट्रिक्स आपको बता दूंगा, बट जो है ना टर्म्स रिलेटेड टू स्पोर्ट्स वाला, उसका पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मतलब सारा कंबाइन मिलेगा, वहाँ पर जाके वो चीज़ें याद रख लेना। क्योंकि हो सकता है आपको क्रिकेट की सॉरी नॉलेज हो, आपको बैडमिंटन की नॉलेज हो, आपको कबड्डी की नॉलेज हो, आपको फुटबॉल की नॉलेज हो, तो वहाँ पे मुझे पढ़ाने का कोई बेनिफिट नहीं है। जिनको नॉलेज नहीं है, किसी न किसी एक दो गेम की नॉलेज तो आपको ज़रूर होगी, तो आपका काम वो ईजी बन जाता है। हम स्टार्ट करते हैं अब आज की वीडियो। सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं ये कैसे याद रखना है। देखो अगर हम बात करें क्रिकेट की, फुटबॉल की या फिर हॉकी की, कितने प्लेयर होते हैं? क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी में 11 प्लेयर होते हैं। चाहे क्रिकेट की बात करो 11 प्लेयर होंगे एक टीम में, फुटबॉल की बात करो प्लेइंग जो खेलते हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं, फुटबॉल में भी 11 प्लेयर रहते हैं, हॉकी में भी 11 प्लेयर रहते हैं खेलने वाले, इतना आपको समझ आ गया, ठीक है।
यहाँ पे किसी तरह का डाउट नहीं है। अब कैसे याद रखोगे जिनको गेम स्पोर्ट्स की नॉलेज नहीं है? अब देखो क्रिकेट का तो आपको याद रखना चाहिए कि क्रिकेट में जो 11 प्लेयर होते हैं। फिर कहा गया फुटबॉल और हॉकी। अब यहाँ पर क्या कोई कोच था, किसी को क्रिकेट वगैरह सिखा रहा था, किसी को बॉलिंग, कोई बॉलिंग कोच है वो किसी को कुछ सिखा रहे थे। उन्होंने कहा फुट पे बॉल मत फेंकना, जब तू बॉलिंग कराएगा ना तो फुट की तरफ बॉल मत फेंकना, अगर फुट में बॉल फेंकी ना तो मेरे हाथ में हॉकी पड़ी है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। तो तेरे को पहले बता रहा हूँ फुट पे बॉल नहीं पड़नी चाहिए। तो क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, यहाँ से आप याद रखना तीनों में 11 प्लेयर होते हैं, ठीक है। क्रिकेट का आपको पता होगा 11 प्लेयर है। अगर आपको ये ट्रिक याद रहेगी, आपके दिमाग में आएगा हाँ कि फुटबॉल में कितने प्लेयर होते हैं, तो सर ने बताया था कि हाँ क्रिकेट कोई कोच वगैरह थे, उन्होंने कहा था फुट पे बॉल नहीं फेंकना वरना हॉकी मेरे पास पड़ी है। तो इन तीनों गेम में कितने प्लेयर होते हैं? तीनों गेम में 11 प्लेयर रहते हैं। इस तरह से आप याद रख सकते हो। बाकी अपने हिसाब से भी आप ट्रिक बना सकते हो, तो हो सकता है आपको ट्रिक की ज़रूरत ना पड़े, आप वैसे भी याद कर लो। आगे हम बात करते हैं सेकंड, बेसबॉल की बात कर लो या खो खो की बात कर लो, दोनों में कितने प्लेयर होते हैं? दोनों गेम में इसमें भी 9 प्लेयर आते हैं, इसमें भी 9 प्लेयर आते हैं। अब ये कैसे याद रखोगे? यहाँ पर देखो 9 है ना, 9, 9 को क्या बोलते हैं? 9 को 9 बोलते हैं। तो 9 का आप खो भी बना सकते हो, खो नो, थोड़ा थोड़ा राइम करता है ना, नो खो नो खो, इस तरह से राइम करता है, तो नो मतलब खो, इस तरह से आप बना सकते हो, ठीक है, ये आप याद रखोगे। तो बेसबॉल नो, बेसबॉल नहीं खेलना, हम तो क्रिकेट खेल रहे थे ना, हम क्रिकेट का सीख रहे थे, तो बेसबॉल नो, बेसबॉल नहीं खेलना। तो ऐसे मैं अपने से बना कर आया हूँ कुछ भी, आप थोड़ा कोऑपरेट करना और समझने की कोशिश करना, क्या पता जब आपको एग्जाम हो तो आपके दिमाग में मेरी बातें स्ट्राइक कर जाए तो आपका आंसर ठीक हो जाए। तो बेसबॉल की बात करो चाहे खो खो की बात करो, कितने प्लेयर होते हैं? 9 प्लेयर होते हैं। अब यहाँ पे देखो स्नूकर की बात करो या चेस की बात करो, बॉक्सिंग की बात करो, बिलियर्ड्स की बात करो, एक एक प्लेयर आता है इनमें। एक टीम की बात करूँ एक एक प्लेयर आता है। अब यहाँ पर कैसे याद रख सकते हो? हालांकि तो ईजी है कि स्नूकर, चेस, बॉक्सिंग, बिलियर्ड्स एक प्लेयर आता है। आप जो पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवाऊंगा वो अगर आप मतलब ऐसा काम करो कि 4-5 दिन के बाद एक बार उसको रिवाइज कर लिया करो तो वैसे सारी चीज़ें आपको याद रह जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे याद रख सकते हो, और सबसे बेस्ट वे पता क्या है, अगर आप जो मैं ट्रिक्स आपको बता रहा हूँ ना उसकी हेल्प से सीखने की कोशिश करोगे, एक बार आपने ट्रिक सुन ली, उसके बाद आपने क्या करना है, थोड़ी देर के लिए जो भी पीडीएफ है उसको साइड कर दिया, वीडियो को पॉज कर दिया, एक नोटबुक लो, अपने हिसाब से लिखने की कोशिश करो कि जैसे क्रिकेट, फुटबॉल और सर ने क्या बोलता हॉकी, 11 प्लेयर होते हैं, तो ट्रिक्स याद रखो और खुद से लिखने की कोशिश करो किसमें कितने प्लेयर होते हैं, फिर वो चीज़ नहीं भूलेगी। ये कैसे याद रख सकते हो, यहाँ पे स्नूकर का आप बना सकते हो, नौकर, नौकर देखने को मिल रहा है ना, यहाँ पे स्नूकर में नौकर देखने को मिल रहा है। कहा गया अब वो नौकर चेस वाले बॉक्स में एक बिल आया है। अब वो नौकर तुझे बता रहा हूँ मैं, चेस वाले बॉक्स में एक बिल आया है, इस तरह से आप याद रख सकते हो, ठीक है। थोड़ी अगर कहानी ये जो वर्ड वगैरह आपको बता रहा हूँ याद रहते हैं तो ठीक है, नहीं याद रहते अगर ये चीज़ें डिफिकल्ट लग रही हैं तो सिंपली इनको पढ़ना और याद रखना, इनमें एक एक प्लेयर रहता है। आगे बात करो, कैरम की बात करो, टेबल टेनिस की बात करो, बैडमिंटन की बात करो, टेनिस की बात करो, इनमें क्या होता है, इनमें सिंगल्स भी चलता है, डबल्स भी चलता है। अगर सिंगल मैच चल रहा होगा तो एक साइड में एक प्लेयर होगा, अगर डबल मैच चल रहा होगा तो एक टीम में दो प्लेयर होंगे। सिंगल्स भी हो सकता है, डबल भी हो सकता है। तो यहाँ पर सिंगल्स होगा तो एक प्लेयर रहेगा, अगर डबल्स हो तो दो प्लेयर रहेंगे एक टीम में, ठीक है।
तो ऐसे याद रख सकते हो। कैरम है ना, कैरम को कहाँ पर रख के खेलोगे, कैरम को टेबल में रख के खेलोगे ना। तो बैडमिंटन टेनिस थोड़ा सेम सेम चीज़ें हैं, कहीं वो कन्फ्यूजन होता है कि बैडमिंटन क्या है टेनिस क्या है, तो कैरम टेबल पर रख के खेलोगे। इस तरह से कॉम्बिनेशन बना के याद कर सकते हो कि कैरम टेबल टेनिस, इस तरह से कॉम्बिनेशन बना सकते हो। एक या दो प्लेयर आते हैं, डिपेंड करता है कि सिंगल्स चल रहा है डबल चल रहा है। इतना क्लियर हो गया, ये आपको समझ आ गया। पोलो की बात करें, पोलो में कितने प्लेयर होते हैं, पोलो में 4 प्लेयर होते हैं। देखो पोलो में कितने वर्ड्स आ रहे हैं, 4 आ रहे हैं ना, तो यहाँ पे 4। अगर किसी को hindi आती है तो उसको पता होगा पोलो को हम ऐसे लिखते हैं। तो ये पा किसकी तरह दिख रहा है, ये पा 4 की तरह लिख रहा है ना। तो पोलो में कितने प्लेयर हो गए, पोलो में 4 प्लेयर हो गए। वाटर पोलो की बात करो या कबड्डी की बात करो, कबड्डी का तो आपको पता होगा 7 प्लेयर होते हैं। अगर हमने पोलो की बात की थी कि पोलो में तो 4 प्लेयर होते हैं, अब पोलो आप कहाँ पर कर रहे हो, वाटर पे कर रहे हो, तो थोड़े ज़्यादा प्लेयर करने पड़ेंगे। तो 4 से ज़्यादा हमने प्लेयर कर दिए, तो हमारे पास प्लेयर हो कितने हो गए, हमारे पास प्लेयर हो गए 7। ये आपको समझ आ गया होगा। पोलो का आपको समझ आएगा 4 प्लेयर आते हैं, वाटर पोलो का आपको समझ आएगा 7 प्लेयर आते हैं। रग्बी फुटबॉल की बात करें 15 प्लेयर। हमने देखा था फुटबॉल में कितने प्लेयर थे, फुटबॉल में 11 प्लेयर थे हमने देखा था। अब फुटबॉल में अपने रग्बी भी ऐड कर दिया तो कितने हो गए, प्लेयर बढ़ाने पड़ेंगे ना, तुमने प्लेयर बढ़ा दिए तो 15 प्लेयर हो गए। ठीक है, इस तरह से याद रख सकते हो। हालांकि जब आप आपको ऑप्शंस दिखेंगे ना तो आपके लिए वहाँ पे ईजी बन जाएगा। अभी मैं आपको डायरेक्टली याद करवा रहा हूँ कि आपको ऑप्शंस की ज़रूरत ही ना पड़े, आप डायरेक्टली आंसर बता दो, बट ऑप्शंस होंगे तो ईजी बन जाएगा काम आपका। बास्केटबॉल की बात करें, इसमें 5 प्लेयर आते हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी, हो सकता है आपको पता भी हो पहले से। वॉलीबॉल की बात करो, आइस हॉकी की बात करो, यहाँ पे 6 प्लेयर रहते हैं। ठीक है, ये 20 गेम्स हैं जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया। 20 गेम्स सिंपल बड़े कम टाइम में आपने सीख लिया है अगर आपको स्पोर्ट्स की नॉलेज नहीं है। बाकी बेसिक बेसिक था, एक बार रिवाइज करना दोबारा से बोलूँगा। देखो General Awareness जो है ना आपकी 40 नंबर की आने वाली है, 40 नंबर की आने वाली है। current affairs आपको डेली करवा रहा हूँ, मिनिमम 3 से 4 नंबर के current affairs आपको आएंगे ही आएंगे। और मैंने आपको बताया था जैसे आपका एग्जाम वगैरह आएगा ना, अभी तो current affairs हम डेली डिस्कस कर रहे हैं, उस टाइम पीरियड पर मैं मंथली current affairs भी लाऊंगा, पिछले 4-5 महीनों के 5-6 महीनों के current affairs आपसे डिस्कस भी करूंगा। तो current affairs के अगर 4 नंबर का भी आता है मान के चलो कम से कम, तो 4 नंबर आपके कहीं नहीं जाने वाले। इंडियन हिस्ट्री हम कंप्लीट कर चुके हैं, उसके हमने कई सारे क्वेश्चन भी डिस्कस कर लिए, 100 तक क्वेश्चन अभी तक हमने इंडियन हिस्ट्री के जो इंपॉर्टेंट है वो कर लिए हैं, आने वाले टाइम पे और भी करते जाएंगे। स्पोर्ट्स वाला आपको कंप्लीट हो जाएगा आज। हाँ, कुछ चीज़ें बताऊंगा आपको, आपको क्या काम करना होगा वो भी हम कर लेंगे। फिर हम बाकी जो कल्चर वगैरह पढ़ेंगे, बेसिक चीज़ें और पढ़ेंगे। तो 40 नंबर का पेपर है ना, अगर आप यहाँ पे 40 में से 30 नंबर ले जाते हो, अगर आप इस 40 में से 30 नंबर ले जाते हो, और reasoning मैं आपको बता चुका हूँ, reasoning 20 नंबर की है और ईजी है, 20 में से आप मैक्सिमम नंबर ले सकते हो, 20 नंबर भी ले सकते हो। अगर सिर्फ 30 नंबर आप यहाँ से ले लो और reasoning के अगर आप 17-18 नंबर ले लोगे, reasoning के अगर सिर्फ 17-18 नंबर ले लोगे और मैथ थोड़ा थोड़ा सीख रहे हो, इंग्लिश सीख रहे हो, आपको एग्जाम आराम से क्वालिफाई हो जाएगा। बट कंडीशन क्या है, जीके की जो बात करूँ General Awareness की ना, यहाँ पे 30 नंबर आने चाहिए, ये स्कोरिंग वाला सब्जेक्ट है और यहाँ पर ही बच्चे लैक करेंगे। reasoning सभी बच्चे कर लेंगे, मैथमेटिक्स में थोड़े बच्चों को प्रॉब्लम होगी, इंग्लिश भी सभी कर ही लेंगे, बस जीतेगा कौन, जो General Awareness स्ट्रॉन्ग करेगा और मैथमेटिक्स थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करेगा। अगर मैथ वीक है ना तो इस पोर्शन को स्ट्रॉन्ग बना लो, ये बड़ा बेनिफिट आपको देने वाला है।
आगे चलते हैं, नंबर ऑफ प्लेयर आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब ये समझ लेते हैं, इसमें आपको थोड़ा सा दिखेगा कम शायद से, बट फिर भी मैंने यहाँ पर ना एक ट्रिक बनाने के लिए इनको सीक्वेंस में लिखा हुआ है। जैसे कि हम यहाँ पर बात करें पोलो की बात करूँ, पोलो गेम है ना, पोलो गेम में देखो क्या क्या लिखा हुआ है। पोलो गेम में क्या कहता है, किंग्स कप किससे रिलेटेड है, पोलो गेम से रिलेटेड है। पृथ्वीपाल सिंह जो है वो किससे रिलेटेड है, ये कप भी पोलो से रिलेटेड है। गोल्ड कप की बात करें किससे रिलेटेड है, ये भी पोलो से रिलेटेड है। आप कैसे याद रख सकते हो ये, देखो हम पोलो गेम की बात करें ना, पोलो गेम आपको स्क्रीन में दिख रही होगी किस तरह की होती है। अब ये जो पोलो गेम है काफ़ी पुरानी गेम है। अब आपको पता है राजा महाराजा खेलते होंगे उस टाइम पीरियड पर, ऐसे गेम कौन खेलते होंगे, जो किंग होते होंगे वही खेलते होंगे ना। तो अगर जब भी हम किंग की बात करेंगे, जब भी हम राजा की बात करेंगे तो पृथ्वीराज चौहान को तो हम भूल नहीं सकते। जब भी हम राजा की बात करेंगे तो पृथ्वीराज चौहान का नाम आएगा ही आएगा। और जब पृथ्वीराज चौहान बात करेगा, अगर वो किसी ट्रॉफी की बात करेगा तो वो गोल्ड से कम तो बात करेगा नहीं, क्योंकि उस टाइम इंडिया में सोना कितना था, तो वो गोल्ड की बात करेगा ना, तो गोल्ड। तो किंग्स का कप है, पृथ्वीराज से पृथ्वीपाल सिंह, और गोल्ड कप आपको समझ आ गया। इस तरीके से आप पोलो गेम को याद रख सकते हो कि पोलो की जो गेम है वो कोई किंग ही खेलेगा, और जो किंग है, अब किंग की बात कर रहे हैं तो पृथ्वीराज चौहान का नाम आएगा ही आएगा, और वो गोल्ड से नीचे बात नहीं करेगा। समझ गए पोलो के जो भी इंपॉर्टेंट कप थे कैसे याद रख सकते हो, ठीक है। जो पीडीएफ मिलेगा वहाँ पे ऐसे सीक्वेंस में नहीं रहेंगे, बट यहाँ पर मैंने अरेंज करने के लिए इनको सीक्वेंस में बनाया हुआ ट्रिक्स बनाने के लिए। आगे चलते हैं एथलेटिक्स की बात करते हैं। एथलीट्स की बात करें तो यहाँ पर देखो चार मीनार ट्रॉफी आती है, फेडरेशन कप आता है, इसमें जो इंपॉर्टेंट है। अब याद कैसे करोगे, एथलेटिक्स की बात करें ना, एथलीट बनना चाहते हो, एथलीट बनना चाहते हो, अच्छी रनिंग करनी पड़ेगी, स्टेमिना बनाना पड़ेगा, तो प्रैक्टिस ज़रूरी है। तो जब एथलीट्स बनना चाहते हो तो 4 बार आपको राउंड लगाने पड़ेंगे, 4 बार आपको किसी सर्कल या ग्राउंड वगैरह मान लो, उसके 4 बार राउंड लगाने पड़ेंगे। और जब राउंड लगाओगे ना, फिर आप ड्यूरेशन नहीं देखना, फिर आप ड्यूरेशन नहीं देखना कि आप कितना टाइम लगा रहे हो, क्योंकि आपको स्टेमिना बनाना है ना, तो आप सिर्फ दौड़ना स्टार्ट करो, टाइम बाद में देखेंगे। तो 4 मीनार से क्या बन जाएगा, 4 बार, 4 बार आपको दौड़ लगानी पड़ेगी। फिर ड्यूरेशन है यहाँ पे, ड्यूरेशन है, इसका ड्यूरेशन बना सकते हो। फिर आप ड्यूरेशन नहीं देखना कितना टाइम लगा रहे हो, समझ गए। एथलीट्स के लिए क्या जरूरी है, 4 बार रनिंग करनी पड़ेगी, फिर ड्यूरेशन मत देखना कितने लगा रहे हो। तो इस तरह से आप चार मीनार की ट्रॉफी वगैरह देख सकते हो। हाँ, आपको देखो करना क्या है, जब आपको रिवाइज कर रहे हैं ना फेडरेशन कप, फेडरेशन कप किससे रिलेटेड है, फेडरेशन कप, इसमें ड्यूरेशन आ रहा है, ड्यूरेशन मतलब कि टाइम नहीं लगाना, हाँ एथलीट्स को टाइम नहीं लगाना है। इस तरीके से याद रखना, तभी आप सब कुछ क्लियर होगा। ये आपको पोलो भी समझ आ गया होगा, एथलेटिक्स भी समझ आ गया होगा। हम बात करते हैं चेस की। चेस में कौन सी कौन सी ट्रॉफी आ गई, एक नायडू ट्रॉफी आ गई है, एक खैतान ट्रॉफी आ गई है, दो आ गई है, एक नायडू ट्रॉफी, एक खैतान ट्रॉफी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। अब यहाँ पर क्या है, कहा गया है नहीं, नहीं दिख रहा है ना आपको, नहीं, नहीं खेलना हमको चेस, नहीं खेलना हमको चेस। कहाँ पे नहीं खेलना, खेतों में चेस कौन खेलता है भाई, खेतों में चेस थोड़ी खेलते हैं। तो नहीं खेलना हमको चेस खेतों में, खेतान से खेत बन गया, तो चेस नहीं खेलना है खेतों में, ठीक है। तो जब आपको आ गया खेतान ट्रॉफी, तो खेतान ट्रॉफी का हाँ मुझे याद है कि खेतान ट्रॉफी मतलब खेत, खेत का मतलब कि खेत में नहीं खेलना था हमको, क्या नहीं खेलना था, चेस नहीं खेलनी थी। तो चेस हमको क्या करना है, चेस नहीं खेलनी है खेतों में। इस तरह से याद कर सकते हो चेस की ट्रिक्स को।
क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, फुटबॉल की बात कर लेते हैं। देखो मैं आपको स्टार्टिंग में भी बोलता था, आप लोग बोलते थे कि जो जीके वगैरह ना वो हम याद कर लेंगे, आप खाली मैथमेटिक्स करवाओ, ये करवाओ, वो करवाओ। मैथमेटिक्स का काफ़ी सिलेबस कवर हो गया, एक चैप्टर कंप्लीट और एक थोड़ा सा चैप्टर रह गया, फिर मैथ कंप्लीट हो जाएगा। बट जीके है ना, आप सिर्फ बोलोगे मैं याद कर लूँगा, एक तरीका होता है जीके को पढ़ने का भी, सिंपल याद करके आपको वो चीज़ें बाद में भूल जाती हैं। अगर एक पर्टिकुलर पैटर्न में फॉलो करोगे ना, जैसे कोई इंडियन हिस्ट्री पढ़ाया था, पैटर्न से हिस्ट्री आपको पढ़ाया, फिर क्वेश्चन आंसर करवाए थे, एक पैटर्न से चलोगे ना, इन चीज़ों को पढ़ने का भी तरीका होता है। तो फिर वो सिर्फ ऐसा नहीं कि आप भी आप करोगे तो एक महीने के बाद भूल जाओगे। इन चीज़ों का बेनिफिट ये रहता है कि आप 4-5 महीने के बाद रिवाइज करोगे ना, दोबारा से सब कुछ आता जाएगा। ये बेनिफिट रहता है इन चीज़ों का, ठीक है। फुटबॉल की बात करें, अब फुटबॉल में कौन से कप आ गए? रोवर कप आता है, ड्यूरेंट कप आता है, फीफा वर्ल्ड कप आता है, संतोष ट्रॉफी आता है। ये 4-5 इंपॉर्टेंट है, कैसे याद रखोगे? देखो Rover cup, Durand cup, FIFA world cup, Santosh trophy. अब यहाँ पर क्या है, फुटबॉल खेलना है। अगर आप फुटबॉल खेलना चाहते हो ना तो आपको काफ़ी एरिया कवर करना होगा। ऑब्वियस सी बात है, फुटबॉल खेलना है तो काफ़ी बड़ा ग्राउंड होगा, काफ़ी एरिया कवर करना होगा, ठीक है। तो रोवर से आप क्या बना सकते हो, रोवर का कवर बना सकते हो। फुटबॉल खेलना है, काफ़ी एरिया कवर करना है, दूर दूर तक आपको जाना पड़ेगा, ग्राउंड बड़ा है, दूर दूर तक जाना पड़ेगा। फुटबॉल खेलना है, काफ़ी एरिया कवर करना पड़ेगा, दूर दूर तक आपको जाना पड़ेगा। और अगर आप फीफा वर्ल्ड कप जीत जाओगे, इतनी मेहनत करने के बाद अगर आप फीफा वर्ल्ड कप जीत जाते हो, आपको संतोष मिलेगा, आपको खुशी मिलेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो फुटबॉल का क्या हो गया, फुटबॉल में रोवर कप हो गया, ड्यूरेंट कप हो गया, फीफा वर्ल्ड कप हो गया, संतोष ट्रॉफी हो गई। आगे हम चलते हैं, बैडमिंटन की बात करते हैं। बैडमिंटन से कौन से कप रिलेटेड हैं? अगर हम बात करें अग्रवाल कप किससे रिलेटेड है, बैडमिंटन से। थॉमस कप की बात करें, थॉमस कप किससे रिलेटेड है, बैडमिंटन से। अमृत दीवान कप किससे रिलेटेड है, बैडमिंटन से। सोफिया कप किससे रिलेटेड है, ये भी बैडमिंटन से। तो कैसे याद रख सकते हो, देखो ऐसे याद रख सकते हो कि अग्रवाल जी बैडमिंटन खेल रहे थे। कौन खेल रहा था बैडमिंटन? अग्रवाल जी बैडमिंटन खेल रहे थे। उनको प्यास लगी तो उनके पास एक थर्मस था, उनके पास एक थर्मस था। उन्होंने क्या किया, उसमें पानी भरा हुआ था ना उस टाइम उन्होंने, तो पानी उनके लिए अमृत की तरह था। उस वक्त उनके लिए पानी जो है वो अमृत की तरफ था, क्योंकि प्यास लगी थी, खेल रहे थे तो पानी पिएंगे तो अमृत ही था ना वो, तो वो अमृत की तरफ था। और थोड़े से उन्होंने सौंफ भी रखे थे, वो भी खा लिए। अजीब सी ट्रिक है, बट है तो है, क्या करना है। तो बैडमिंटन की हमने बात की, अग्रवाल जी, थॉमस, अमृत और सोफिया, इस तरह से ये आपका याद रखना बैडमिंटन से रिलेटेड है। आगे बात करें हॉकी की बात करें, हॉकी के में देखो क्या है, Aga Khan cup, Begum Rasool trophy, Maharaja Ranjit Singh gold cup, lady Ratan Tata trophy, Nehru trophy, Dhyanchand trophy, Scindia gold cup और वेलिंगटन कप, ये सारे किससे रिलेटेड हैं, ये सारे हॉकी से रिलेटेड हैं। अब इतने सारे कैसे याद रखोगे, यहाँ पे भी छोटी सी कहानी है, वो भी सुन लो, क्या करना है, इतना सीख लिया, आगे भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। हॉकी की बात कर रहे हैं तो हम बोल रहे हैं हॉकी का हाँ हाँ तो आगे क्या हुआ, आगे का आगे बना सकते हो, हॉकी का हाँ ऐसे हाँ हाँ तो आगे क्या हुआ, हम आपको स्टोरी सुना रहे हैं कि जो बेगम साहिब थी ना, जो बेगम साहिब थी, उनको क्या किया, महाराजा रंजीत सिंह ने लेडी वाली ट्रॉफी दे दी फिर से। हाँ, तो आगे क्या हुआ, बेगम को महाराजा रंजीत सिंह ने लेडी लड़कियों वाली ट्रॉफी दे दी। इतना क्लियर हो गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, नेहरू जी भी वहाँ पर थे, उनका ध्यान चंद ही सेकंड में सिंधिया की तरफ दिया गया, उसको वेलिंगटन में ट्रॉफी दे दी। फिर से रिपीट करूंगा, हुआ क्या हॉकी में, क्या मैंने कहा, हाँ तो हुआ क्या, आगे क्या हुआ, बेगम खान को महाराजा रंजीत सिंह ने लेडी वाली ट्रॉफी दे दी। फिर नेहरू जी भी वहाँ पे थे, उनका ध्यान चंद ही सेकंड में सिंधिया की तरफ गया, वेलिंगटन में ट्रॉफी दे दी। आगे क्या हुआ, बेगम को महाराजा रंजीत सिंह ने लेडी वाली ट्रॉफी दी, तो नेहरू जी का ध्यान चंद ही सेकंड्स में, कुछ ही सेकंड में सिंधिया की तरफ गया, वेलिंगटन में ट्रॉफी दे दी। बाकी अगर आपको नहीं समझ आता ये चीज़ें, अपने हिसाब से इनको लिख लो किसी तरह से और बार बार पढ़ते रहो, तब भी याद हो जाएगा। आगे चलते गोल्फ की बात करते हैं। गोल्फ में क्या आता है, प्रिंस ऑफ वेल्स कप आता है, सिंपल वेल्स कप भी आता है, प्रेसिडेंट ट्रॉफी आती है, राइडर कप आता है, ड्यूरेंट कप आता है। अब ये कैसे याद रख सकते हो, जैसे हमने पोलो की बात की थी ना, वो राजाओं वाली गेम थी, वैसे अब गोल्फ की बात करें, गोल्फ भी आप देखते हो ना, वो जो खेल रहे होते हैं वो स्टिक पकड़ के खेल रहे होते हैं। तो गोल्फ क्या है, ये देखा जाए तो ये भी एक तरह से प्रिंस वाली गेम है। ये ट्रिक्स बताने के लिए मैं कुछ भी बोलता हूँ। गोल्फ क्या है, देखा जाए तो ये भी प्रिंस वाली गेम है। तो प्रिंस वाले जो लोग होते हैं ना, प्रिंस वाले जो लोग होते हैं वो अपने आप को प्रेसिडेंट मानते हैं, वो अपने आप को प्रेसिडेंट मानते हैं। कहीं भी जाना होगा, कहीं भी जाना होगा तो राइड करके जाते हैं वो, दूर दूर तक कहीं भी जाना होगा तो राइड करके जाते हैं, वॉक मतलब पैदल वगैरह वहाँ पे जाते नहीं है, वॉक करके राइड करके जाते हैं। तो गोल्फ की बात की मैंने क्या कहा, ये प्रिंस वाली गेम होती है। प्रिंस वाले जो हैं, प्रिंस वाले अपने आप को प्रेसिडेंट मानते हैं और दूर दूर तक जाना हो तो राइड करके जाते हैं। इस तरीके से गोल्फ भी याद रख सकते हो, ठीक है। ड्यूरेंट आपका कप यहाँ पर भी था गोल्फ में, ड्यूरेंट आपका फुटबॉल में भी है, ठीक है। तो कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है। क्रिकेट की बात करें, क्रिकेट में तो कई सारी ट्रॉफी हैं, एशिया कप है, एशेज है, ईरानी ट्रॉफी है, बेंसन हेजेस कप है, आईसीसी वर्ल्ड कप है, विजय हजारे ट्रॉफी है, विजय ट्रॉफी है, विजय मर्चेंट ट्रॉफी है, शारजाह है, रणजी ट्रॉफी है। इतने सारे कैसे याद रखोगे, फिर से आपको बताना चाहूँगा, इतने सारे कैसे याद रखोगे, ऐसे कर सकते हो। क्रिकेट की बात करें, अगर आप एशिया में क्रिकेट खेलोगे ना, अगर आप एशिया में क्रिकेट खेलोगे तो आप ऐश करोगे, अगर आप एशिया में क्रिकेट खेलोगे तो ऐश करोगे। फिर चाहे आप ईरान के रहने वाले हो, चाहे आप बेन स्टोक्स के बेटे हो, और अगर आपने एक बार आईसीसी वर्ल्ड कप विजय कर लिया तो सारा जहां जो है वो आपको राजा मानेगा, ठीक है। कैसे मैंने बताया, मैंने कहा कि क्रिकेट अगर आप एशिया में खेलते हो, चाहे आप ईरान के हो, चाहे बेन स्टोक्स के बेटे हो, एक बार आईसीसी वर्ल्ड कप विजय कर लिया, अगर आईसीसी वर्ल्ड कप जीत लिया तो सारा जहां, शारजाह से सारा जहां आपको राजा मानेगा, रणजी से राजा। तो रणजी ट्रॉफी वैसे आपको पता है क्रिकेट से रिलेटेड है, आप याद रख सकते हो। आगे चलते शूटिंग की बात करें, शूटिंग से क्या रिलेटेड है, नॉर्थ वेल्स कप और वेल्श ग्रैंड प्रिक्स। आप कैसे याद रख सकते हो? शूटिंग की बात करें ना, शूटिंग कैसे याद रखना, नॉर्थ साइड में कोई भी आना चाहता है ना, इंडिया के नॉर्दर्न साइड में कोई भी आना चाहेगा, मतलब सब विश करते हैं कि हम एक बार नॉर्दर्न साइड में चले जाएं किसी तरह से, वहाँ पे बड़ा मजा आएगा। तो शूटिंग का कैसे याद रखोगे, नॉर्थ वाले साइड में सारे विश करते हैं, ऐसे भी समझ सकते हो। नॉर्थ साइड में हमारा क्या आता है, जम्मू कश्मीर भी आता है ना, तो नॉर्थ साइड में जो है वो शूटिंग वगैरह चलती रहती है, वैसे भी याद रख सकते हो। शूटिंग कौन सी वाली, वो बंदूक वाली शूटिंग।
आगे चलते लास्ट में बस बास्केटबॉल की बात कर लेते हैं। बास्केटबॉल में क्या है, Todd Memorial Trophy, Bangalore Bulls Challenge Cup, BC Gupta Trophy और बेसेल्जा ट्रॉफी। कैसे याद रख सकते हो? देखो क्या हुआ, बास्केटबॉल की किट थी उसको तोड़ दिया गया, बास्केटबॉल की किट को तोड़ दिया गया। मैच कहाँ चल रहे थे? बेंगलोर में चल रहे थे, और किसी ने बीसी वाली गाली दे दी। जब किसी ने बीसी वाली गाली दे दी तो कोच ने कहा बस करो, इस ट्रॉफी को यहीं पे एंड करते हैं। इस तरीके से आप बास्केटबॉल के ट्रिक्स को भी याद रख सकते हो। हो सकता है कि मैंने इन चीज़ों को कॉम्प्लिकेटेड बना दिया हो, हो सकता है मैंने आपके लिए डिफिकल्ट बना दिया हो। जिनके लिए इजी बनाया है वो ट्रिक से याद रखना, जिनको कॉम्प्लिकेटेड लगा है वो अपने हिसाब से याद रखना। बट मैंने अपनी तरफ से कोशिश की थी ट्रिक्स बनाने की, तो मुझे ये बेटर लगा था। तो नंबर ऑफ प्लेयर्स आपको समझ आ गए होंगे कैसे याद रखना है, कौन सा कप किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है वो आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पर हम कुछ निक नेम की बात कर लेते हैं और मैं आपको बताना चाहूँगा कौन सी टर्म कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड होती है, इसकी नॉलेज आपको होगी नहीं होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा वो नोट्स वगैरह, वहाँ पर जाके याद कर लेना। याद करना तो ईजी है ना, ठीक है। MS Dhoni की बात करें, MS Dhoni का निक नेम क्या है? माही, यहाँ पे किसी को डाउट नहीं रहने वाला। वीरेंद्र सहवाग की बात करें, इनका नाम क्या था निक नेम? वीरू वीरू सब इनको बुलाते थे। सुनील गावस्कर की बात करें, लिटिल मास्टर इनको कहा जाता था, सुनील गावस्कर को, या फिर सन्नी भी इनको कहा जाता था, तो इनका निक नेम आपको समझ आ गया होगा। अनिल कुंबले की बात करें, जंबो इनको बुलाया जाता था। देखो जैसे वीरेंद्र सहवाग पूछ लिया आपको आ जाएगा, MS Dhoni पूछ लिया आपको आ जाएगा। हो सकता है कोई पूछ लिटिल मास्टर का नाम क्या था, लिटिल मास्टर किसका निक नेम था, तो वहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो याद रखना लिटिल मास्टर किसका नाम था, सुनील गावस्कर का। सौरव गांगुली जी का क्या था नाम था निक नेम? बंगाल टाइगर, याद रखना, ठीक है। अगर PT Usha की बात करें, क्या कहा जाता है? गोल्डन गर्ल भी कहा जाता है, एशिया स्प्रिंट क्वीन भी कहा जाता है। तो ये किसका नाम है? ये PT Usha का नाम है, ठीक है, याद रखना है सारी चीज़ें। शेन वॉर्न की बात करें, स्पिन किंग किसको कहा जाता है? शेन वॉर्न को कहा जाता है। इतना क्लियर हो गया। ये सारी चीज़ें सिर्फ आपके JKSSB में काम नहीं आने वाली हैं। आप रेलवे के एग्जाम देने जाओगे, SSC के देने जाओगे, डिफेंस के देने जाओगे, हर जगह इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन तो जरूर देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं, विराट कोहली का चीकू नाम आप सभी ने सुना ही होगा। कपिल देव की बात करें, हरियाणा हुरिकेन के नाम से उनको बुलाया जाता था। बाकी कपिल पाजी तो बोलते थे, बट हरियाणा हुरिकेन के नाम से भी बुलाया जाता था। सचिन तेंदुलकर की बात करें, मास्टर ब्लास्टर भी कहा जाता है, गॉड ऑफ क्रिकेट भी कहा जाता है, ये अभी आप सभी को पता होगा। राहुल द्रविड़ की बात करें, दी वॉल कहा जाता था, क्योंकि जब टेस्ट खेलते थे ना, दीवार बन के खड़े हो जाते थे, आउट करना डिफिकल्ट हो जाता था, तो राहुल द्रविड़ का नाम क्या था? The wall. Milkha Singh की बात करें, the flying Sikh, इसका भी आप सभी को शायद पता ही होगा। मेजर ध्यानचंद की बात करें, the wizard of hockey इनको कहा जाता था। और डॉन ब्रैडमैन की बात करें, नाम से पता लग रहा था डॉन इनको कहा जाता था। ये थे कुछ फेमस जो पर्सनैलिटीज थे, अगर हम क्रिकेट की बात करें उनके निकनेम क्या थे। अब थोड़ा सा वर्ल्ड कप का डेटा शेयर कर लेते हैं। पहला वर्ल्ड कप जो ICC world cup होता है 50 ओवर वाला, वो कब हुआ था? 1975 में हुआ था पहली बार। किस किस के बीच में हुआ था? वेस्ट इंडीज़ और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था। कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। क्लियर हो गया। जीता कौन था? West Indies. ये आपको क्यों बता रहा हूँ, पहला वर्ल्ड कप आपको बताना जरूरी है कब हुआ था, 1975 में हुआ था। फिर जो 1983 का हुआ था ना, इसके बाद मैं सारे स्किप कर रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट है वो आपसे डिस्कस कर रहा हूँ।
इंडिया ने जो पहली बार वर्ल्ड कप जीता था वो कौन सा जीता था? 1983 वाला इंडिया और फिर से वेस्ट इंडीज़ के बीच में मैच हुआ था। हुआ कहाँ पर था? लंदन में हुआ था। जीता कौन था? इंडिया जीता था। 2011 की बात करें, सेकंड वर्ल्ड कप जब इंडिया ने जीता था, कब जीता? 2011 में। किस में होता? इंडिया और श्रीलंका में हुआ था। हुआ कहाँ पर था? मुंबई में हुआ था। तो टोटल वर्ल्ड कप इंडिया ने कितने जीते? 50 ओवर वाले बात करें आईसीसी वर्ल्ड कप, एक ये जीता है, एक ये, मतलब दो जीते हैं, ठीक है। और लेटेस्ट कौन सा हुआ है? 2019 वाला, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड में, जहाँ पे मैच तो हो गया था, टाई हो गया था, सुपर ओवर भी टाई हो गया था, और मतलब बाउंड्रीज की वजह से वो जीता था और इंग्लैंड जीता था, ज़्यादा बाउंड्रीज उन्होंने बनाई थी। हुआ कहाँ में था? फिर से लंदन में हुआ था, ठीक है। समझ गए, जो भी इंपॉर्टेंट डाटा था वर्ल्ड कप का वो आपसे मैंने शेयर किया है। और अगर बात करें 2023 का वर्ल्ड कप कब होगा, 2023 का वर्ल्ड कप कहाँ पर होगा? वो इंडिया में होगा। जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप रहेगा वो कहाँ पर होगा? वो इंडिया होस्ट करेगा, इंडिया में होने वाला है, ठीक है। ये बेसिक डेटा था वर्ल्ड कप का। अब ICC T20 world cup की बात करें, ICC T20 world cup की बात करें, 2007 में इंडिया ने जीता था। किस किस में मैच हुआ था? इंडिया और पाकिस्तान का मैच हुआ था, इंडिया ने जीता था। अब नेक्स्ट की बात करें कब होगा? 2021 में होगा। होगा कहाँ पर? ये भी इंडिया में होगा, ठीक है। ये भी इंडिया में और ये भी इंडिया में, याद रखना। कॉमनवेल्थ की बात करें, 2018 के जो कॉमनवेल्थ हुए कहाँ पर हुए? ऑस्ट्रेलिया में हुए। अब जो कॉमनवेल्थ कहाँ पर हुए थे? ऑस्ट्रेलिया में हुए थे। और 2022 के जो होंगे वो कहाँ पर होंगे? वो इंग्लैंड में होंगे। ये सारा डेटा आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी। अब हाँ, फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर होने जा रहा है? फीफा जो वर्ल्ड कप होने जा रहा है 2022 वाला वो कहाँ पे होने जा रहा है? वो कतार में होने जा रहा है। ये भी चीज़ याद रखनी है आपको। अब जो फोर्थ एडिशन है खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो फोर्थ एडिशन होने जा रहा है वो कहाँ पर होगा? कौन होस्ट करेगा? हरियाणा होस्ट करेगा। आईपीएल चल रहे हैं कहाँ पे हो रहे हैं? यूएई में हो रहे हैं। कौन सा सीजन है? 13 सीजन है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। और आप बेसिक जो भी इन्फो वगैरह आते हैं ना आईपीएल के, वो रखा करो, आईपीएल से भी एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस है क्वेश्चन के। वुमेन एशिया कप 2020 कब होने वाला है? कहाँ पर होने वाला है? इंडिया में होने वाला है। इतना आपको समझ आ गया। नेशनल स्पोर्ट्स डे होता कब है? नेशनल स्पोर्ट्स डे की बात करें 29 अगस्त को होता है। इंडिया की रैंकिंग की बात करें, टेस्ट में इंडिया की रैंकिंग कितनी है? इंडिया तीसरे नंबर पे है। ओडीआई में इंडिया कितने नंबर पे है? दूसरे नंबर पर है। T20 की बात करें, इंडिया तीसरे नंबर पर है। आईपीएल पहली बार कब हुए थे? 2008 में हुए थे, ठीक है। क्योंकि आईपीएल चल रहे हैं ना, यहाँ से एग्जाम आने के पूरे पूरे चांसेस है क्वेश्चन के, ठीक है। तो बेसिक डेटा सारा कवर करना। मुंबई इंडियंस सबसे ज़्यादा किसने जीता है? मुंबई इंडियंस ने 4 बार जीता हुआ है। अगर ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्कोर किसके आईपीएल में अभी तक है? विराट कोहली के हैं। सबसे ज़्यादा विकेट किसने ली थी? मलिंगा ने ली थी अभी तक जब से स्टार्ट हुआ है। 2019 का जो लास्ट मैच होता है आईपीएल का, लास्ट फाइनल हुआ था, किस किस के बीच में होता? मुंबई और चेन्नई के बीच में। जीता किसने था? मुंबई ने जीता था। 2008 में जो पहली बार हुआ था किस किस के बीच हुआ था? राजस्थान और चेन्नई के बीच में। जीता किसने था? राजस्थान ने जीता था। पहला जो आईपीएल होता किसने जीता था फाइनल? राजस्थान ने जीता था। और लास्ट वाला किसने जीता? मुंबई ने जीता। चाहे पहले वाला बोलो चाहे लास्ट वाला बोलो, रनर कौन थे? चेन्नई सुपर किंग। और चेन्नई सुपर किंग ने भी तो 4 बार जीता हुआ शायद, है ना।
4 बार जीता है, 3 बार जीता है? एक बार वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना कि चेन्नई सुपर किंग्स ने कितनी बार जीता, 3 बार या 4 बार। और एक काम आपको दे रहा हूँ, बताओ कि इस बार का जो आईपीएल हो रहा है 2020 वाला, वो कौन जीतने वाला है, ये आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर हो सके तो ये भी बताना है किस किस के बीच में फाइनल होगा, बट ये अपनी तरफ से ज़रूर बताना कि इस बार का आईपीएल कौन जीतेगा और इस बार का जो वर्ल्ड कप है वो कौन जीतेगा। इन दोनों का चीज़ें आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। अब सिर्फ ये नहीं है कि आपने इतना सा काम कर लिया और आपको पीडीएफ में आपको क्वेश्चंस दूंगा ये वाले टर्म्स रिलेटेड टू स्पोर्ट्स वाले, आप ये कर लोगे तो स्पोर्ट्स वाला टॉपिक पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, वैसा कुछ भी नहीं है। स्पोर्ट्स में देखो, जैसे आपको current affairs करवाता हूँ ना मैं, वहाँ पे बताता हूँ वो ये इटालियन ओपन था, इसमें इसने जीता, इसमें उसने जीता, वो भी स्पोर्ट्स के अंडर आता है, चाहे वो नेशनल लेवल का नहीं है बट है वो स्पोर्ट्स की कैटेगरी में, ठीक है। तभी मैं आपको स्पोर्ट्स वाले क्वेश्चन जब current affairs करवाता हूँ, वहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स होते हैं, जो भी कप वगैरह आते हैं, इसमें कौन जीता, रनर अप कौन आया था, कौन सी कंट्री से थे, वो मैं डिस्कस करता रहता हूँ। तो स्पोर्ट्स का जो काम है वो आपको current affairs में भी कवर होता जा रहा है, तो वो चीज़ें भी अच्छे से समझना, वो भी आपके काम आने वाली हैं। ऐसा नहीं कि वो current affairs इसलिए करवा रहा हूँ, वो मैं इसलिए इंक्लूड करता हूँ वहाँ पर क्योंकि वो सब चीज़ें आपके स्पोर्ट्स का टॉपिक अलग से है ना, वहाँ पर पूछी जा सकती हैं। क्लियर हो गया? अब आपको समझ आ रहा होगा मैं स्पोर्ट्स की चीज़ें वहाँ पर बीच में क्यों घुसाता हूँ। क्लियर हो गया? हालांकि हाँ, बाद में ऐसा करूँगा, जब आपके एग्जाम आएंगे ना पास में, उससे पहले एक स्पोर्ट्स की अलग से एक वीडियो अलग से छोटी सी ले आऊँगा, जहाँ पर आपको बता दूंगा कि इस बार जो इंपॉर्टेंट कप थे वो कहाँ कहाँ हुए, किसने जीता था, वो सारी चीज़ें हम अलग से डिस्कस कर लेंगे। बट फिलहाल current affairs में आपकी चीज़ें वो ऐड करता जाऊँगा जो भी इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे स्पोर्ट्स वाला जो टॉपिक है वो आपको ख़त्म होता है। आपको अपनी तरफ से क्या याद करना पड़ेगा, जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ मिलेगा, उसमें एक चीज़ और होगी, टर्म्स रिलेटेड टू स्पोर्ट्स, वो सारी चीज़ें आप अच्छे से समझ लेना, ठीक है। किसी भी तरह का डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछना। आपको बताना चाहूँगा हमारा Instagram जो ट्विटर वगैरह वो सभी JK latest info के नाम से है, वहाँ पे जाके आप फॉलो करना चाहो तो फॉलो कर सकते हो। और जो हम टारगेट रख के चलते हैं 2000 लाइक वाला, मुझे उम्मीद है आप वीडियो को लाइक करोगे और टारगेट अचीव करवाने में हमारी हेल्प करोगे। Thank you, जय हिंद।